Jai Hind साथियों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube channel sainik samachar में। इस वीडियो में हम स्पर्श से संबंधित एक और इम्पोर्टेंट जानकारी लेंगे। साथियों, आपका या तो स्पर्श में माइग्रेशन हो चुका है या फिर आने वाले समय में कभी भी हो सकता है। जिनका माइग्रेशन के बाद यूजर नेम व पासवर्ड उनके मोबाइल व ईमेल पर रिसीव हो गया है उनका तो ठीक, लेकिन कुछ एक पूर्व सैनिक ऐसे भी हैं जिनका माइग्रेशन स्पर्श में तो हो चुका है लेकिन यूजर नेम और पासवर्ड ना तो मोबाइल पे आया है और ना ही ईमेल पे आया है, जिसके कारण उनको पता ही नहीं चल पा रहा है कि उनका माइग्रेशन हुआ है या नहीं हुआ है। तो चलो आज इस वीडियो में हम माइग्रेशन का स्टेटस चेक करने के साथ साथ यूजर नेम व पासवर्ड कैसे पता करना है और कैसे सेट करना है इसकी पूरी जानकारी लेंगे। सबसे पहले हम पीसीडीए पेंशन इलाहाबाद की मेन वेबसाइट पे ओपन हो जाएंगे। उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके माइग्रेशन इनटू स्पर्श वाले टैब पे चलना है और नीचे चेक स्टेटस के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद फिर आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे चलना है और migration know your Sparsh PPO के नीचे तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, उसमें से जो भी आपको आपके पास अवेलेबल डाटा है वो सेलेक्ट करिए और नीचे एंटर ऑप्शन वैल्यू में वही डिटेल्स यहाँ पे एंटर कर दीजिए। यहाँ पे आर्मी नंबर के थ्रू चेक किया जा रहा है तो आर्मी नंबर डाल के नीचे इमेज वेरिफिकेशन डालने के बाद सबमिट बटन पे क्लिक किया गया। क्लिक करते ही एक विंडो खुलेगा जिसके नीचे आप देख पाएंगे कि आपकी स्पर्श से रिलेटेड पूरी जानकारी यहाँ पे दिखाई देगी। आपका पुराना ईपीपीओ नंबर, उसके बाद आपका नाम और उसके बाद स्पर्श का पीपीओ नंबर। बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी आपको प्राप्त हो चुकी है कि आपको अपना स्पर्श का पीपीओ नंबर यहाँ पे माइग्रेशन में दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट आपका आर्मी नंबर और लास्ट में आपका बैंक का अकाउंट नंबर। तो साथियों, अब आपको स्पर्श का पीपीओ नंबर मिल चुका है। इस पीपीओ नंबर को आप अपनी डायरी में या कोई पेपर पे या कहीं भी जहाँ नोट करना चाहते हैं आप वहाँ पे नोट करके रख लीजिए, क्योंकि ये अब आगे काम आने वाला है। स्पर्श का पीपीओ नंबर नोट करने के बाद आपको स्पर्श की वेब के ऊपर यहाँ पे क्लिक कर देना है। आप स्पर्श की वेब पे क्लिक करते ही आप स्पर्श की वेबसाइट में आ जाएंगे, जहां पे आपको लेफ्ट साइड में तीन लाइन दिखाई दे रही है। इस लाइन के ऊपर आप क्लिक करना। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो नीचे आपको ड्रॉप डाउन में Login दिखाई देगा, आपको Login के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अपना यूजर नेम, साथियों मैं बता देना चाहता हूँ कि आपका यूजर नेम क्या होगा। जो अभी आपने स्पर्श का पीपीओ नंबर नोट किया है, यदि आप सर्विस पेंशनर है तो उसके पीछे जीरो वन लगाएं और यहाँ पे एंटर कर दें। यदि फैमिली पेंशनर है तो जीरो थ्री लगाएं और यहाँ पे एंटर कर दें। ये आपका यूजर नेम हो गया। तो पता चल गया आपको कि आपका यूजर नेम क्या है, यही यूजर नेम है। यदि आपका मैसेज आता पीसीडीए से तो भी उसमें भी यही यूजर नेम होता, तो नहीं आया तो आपको पता चल चुका है कि आपका यूजर नेम क्या है। अब बात रही नीचे पासवर्ड की, तो पासवर्ड हमें पता नहीं, नहीं पता है तो हमें यहाँ पे क्या करना है, फॉरगॉट पासवर्ड करना है।
यहाँ नीचे आपको फॉरगॉट पासवर्ड लिखा हुआ आ रहा है, एक साइड फॉरगॉट पासवर्ड लिखा हुआ है, दूसरी साइड अनलॉक अकाउंट लिखा हुआ है। तो जब अकाउंट कभी लॉक हो जाता है तो उसके लिए वो ऑप्शन काम आएगा, लेकिन अभी हम फॉरगॉट पासवर्ड करेंगे तो हम फॉरगॉट पासवर्ड पर क्लिक कर रहे हैं। तो इस तरीके का आपको फिर एक पॉपअप दिखाई देगा जिसमें पूछेगा enter user name. User name मैंने आपको बता दिया, आपका स्पर्श का पीपीओ नंबर लास्ट में या तो जीरो वन या जीरो थ्री एज एप्लीकेबल, यहाँ पे एंटर कर दीजिए। और नीचे I am not a robot captcha के ऊपर लेफ्ट साइड में जो एक चेक, चेक बॉक्स बना हुआ व्हाइट सा स्क्वायर शेप में, उसके ऊपर क्लिक कर दीजिए। करने के बाद नीचे लिखा हुआ है सेंड ओटीपी, हमने सेंड ओटीपी के ऊपर बाद में क्लिक करना है। तो ये कार्रवाई मैं अब करके आपको नेक्स्ट विंडो में लेके चलता हूँ। देखिए यहाँ पे यूजर नेम एंटर कर दिया गया है और I am not a robot के ऊपर क्लिक कर दिया गया है। उसके बाद जैसे ही सेंड ओटीपी के ऊपर क्लिक किया तो आपको इस तरीके का एक मैसेज दिखाई देगा, one time password has been sent to registered mobile number. आपका मोबाइल नंबर का लास्ट चार डिजिट दिखाई देगा। आप वेरीफाई कर लें कि क्या ये आपका नंबर एक्टिवेटेड है। आगे नेक्स्ट लिखा है please enter the same here to proceed, नीचे आपने ओके पे क्लिक कर देना है। फिर नेक्स्ट आपको अपना जो ओटीपी नंबर आपके मैसेज में आया है उसको यहाँ पे एंटर करके प्रोसीड बटन के ऊपर क्लिक करना है। तो उसके बाद में आपको इस तरीके का एक मैसेज और दिखाई देगा जिसमें लिखा है are you sure you want to be set a new password, then we have to click on okay. हमें पूछ रहा है कि आपको क्या नया पासवर्ड सेट करना है, तो हमें उसके बाद हमें इस तरीके का एक एक्नॉलेजमेंट और दिखाई देगा जिसके अंदर लिखा हुआ है कि आपका डिफ़ॉल्ट पासवर्ड आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और ईमेल के ऊपर सेंड कर दिया गया है। उसके बाद ओके के ऊपर क्लिक कर देना है और अगेन हमें Login पर इन तीन लाइन के ऊपर क्लिक करना है और Login के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपने अगेन अपना यूजर नेम जो पहले मैंने बताया उसके अकॉर्डिंग डाल के नीचे वो पासवर्ड डालना है जो आपके मोबाइल में एसएमएस के थ्रू आया है, यानी डिफ़ॉल्ट पासवर्ड यहाँ पे आपने एंटर कर देना है और Login बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको चेंज पासवर्ड का विंडो दिखाई देगा जिसमें पहले आपको करंट पासवर्ड यानी डिफॉल्ट पासवर्ड जो आपको एसएमएस के द्वारा प्राप्त हुआ है वो यहाँ पे एंटर करना है और उसके बाद में न्यू पासवर्ड आपको सेट करना है। न्यू पासवर्ड सेट करते समय आपको पासवर्ड की पॉलिसी के अकॉर्डिंग ही पासवर्ड बनाना है, यानी मैक्सिमम ट्वेल्व कैरेक्टर हो सकते हैं उसके अंदर, आपके एबीसीडी के एक कैपिटल और स्मॉल लेटर हो सकते हैं और आपके डिजिट हो सकते हैं, प्लस एक स्पेशल कैरेक्टर आपको उसमें यूज करना है। ये आपका पासवर्ड का कॉम्बिनेशन बना के आप यहाँ पर न्यू पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड में दोनों सेम पासवर्ड डाल के और नीचे बढ़ना है और सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करते ही आप Login हो जाओगे। यहाँ पे आपको लिखा हुआ आएगा your password has been change successfully, you will be log out. तो जैसे ओके क्लिक करोगे आप अपने Login से एक बार फिर लॉग आउट हो जाओगे।
ये देखिए साथियों, दोबारा अब हम नए पासवर्ड के साथ Login हो चुके हैं, वेलकम विंडो आ चुका है, लेकिन यहाँ पे डाटा कोई भी आपको दिखाई नहीं देगा, क्योंकि जब हम फर्स्ट टाइम अकाउंट क्रिएट करने के बाद जो पासवर्ड से Login करते हैं तो उस समय हमारा डाटा पीसीडीए से ऑडिट होने के बाद लिंक नहीं हुआ रहता है। अब इसमें चार से पाँच दिन या हफ्ते या दस दिन तक समय लग सकता है कि आपका डाटा इसमें अवेलेबल हो। तो साथियों, इस तरीके से आपने एक एक्सपेरिमेंट समझो या कुछ भी समझो, ये आपने करके देखना है। मोस्टली सभी पेंशनर का एसएमएस या तो मोबाइल पर या ईमेल पे उनका यूजर आईडी और पासवर्ड आया हुआ रहता है, लेकिन हम उसको देख नहीं पाते या इग्नोर कर देते हैं या उसके बारे में पता नहीं होने की वजह से हम उसको ज़्यादा उसके ऊपर ध्यान नहीं देते। तो आप मोबाइल में सर्च करोगे तो भी आपको मिल सकता है अपना ईमेल जो आपके पेंशन डाटा के साथ में अपडेटेड है, यदि आपका एक्टिवेटेड है तो आप चेक कर सकते हैं, उसके अंदर आपको यूजर नेम और पासवर्ड आया हुआ मिलेगा, उन्हीं का मिलेगा जिनका माइग्रेशन हो चुका है। और जिनका नहीं मिलता है तो साथियों एक बार ये कार्रवाई जरूर करके देख लें, हो सकता है कि आपका अकाउंट क्रिएट हो चुका हो और आप कहीं अपने आप में इस चीज़ में लेट हो रहे हो। क्योंकि इसके अलावा यदि आपका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी अपडेट नहीं है स्पर्श के साथ, तो उसके लिए आपको तरीका यह है कि आप अपने रिकॉर्ड ऑफिस को अप्रोच करिए। एक ही अथॉरिटी है रिकॉर्ड ऑफिस, वही आपका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी स्पर्श के साथ में अपडेट कर सकती है। तो साथियों, कैसी लगी जानकारी? आशा करता हूं कि ये आपको काफ़ी मदद करेगी और इसी प्रकार के जानकारियों की वीडियो देखने के लिए आप हमेशा sainik समाचार के साथ बने रहिए। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए Jai Hind, जय भारत, वंदे मातरम।